गुड मॉर्निंग। चलो भाई, आज हम फिजिक्स के अंदर जो हमारा चैप्टर है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, electric charge and electric fields, उसके अंदर हम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे। चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन करना है, हम कितनी तरीके से उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो there are three types distribution है चार्ज के। First one linear, second one surface and third one volume. इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं चार्ज को एक वायर के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट, तो उसको क्या बोलते हैं, linear charge distribution. Linear charge distribution क्या है, lambda is equal to charge per unit length, मतलब कि उसको लीनियर चार्ज डेंसिटी बोलते हैं। Lambda is equal to Q by L, उसका यूनिट है कूलम पर मीटर और उसका डायमेंशन फार्मूला है M zero L minus one T zero Q one. Similarly अगर मैंने उसको सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट किया, सरफेस मतलब एक प्लेन हो सकता है, सरफेस पे मतलब टू डायमेंशन हुआ, टू डायमेंशन पे मैंने चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट किया तो उसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी होती है sigma. Sigma is nothing but charge per unit area, बराबर है। और उसका इक्वेशन क्या होगा, क्यू बाई ए, उसका यूनिट क्या होगा, कूलम पर मीटर स्क्वायर, और डायमेंशन फार्मूला क्या होगा, M zero L minus two T zero Q one. Similarly third में volume charge density three dimension हुआ, कोई स्फीयर है, कोई क्यूब है, कोई सिलेंडर है, समझो आप। तो ये सब जो ऑब्जेक्ट्स है उसके ऊपर मैंने अगर चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट किया है तो उसको वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी लगेगी rho, rho is by V, और उसका यूनिट है कूलम पर मीटर स्क्वायर, और डायमेंशन फार्मूला होगा M zero L minus three T zero Q one, बराबर है। तो ये मेरे पास लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आ गया, ये सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आ गया और ये वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आ गया। लेकिन अब मुझे जो बात करनी वो ये है कि I want to find the ELECTRIC FIELD DUE TO INFINITELY LONG STRAIGHT CHARGED WIRE using Gauss law, using, using Gauss law. क्योंकि यहाँ पे हम दो चीज़ देखेंगे, एक गॉस लॉ के यूज़ करके हम इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करेंगे infinitely long straight charge wire की, और दूसरा हम विदाउट यूजिंग गॉस लॉ यही इक्वेशन फाइंड आउट करने वाले हैं। लेकिन अब यहाँ पे ध्यान से देख लो, यहाँ पे ध्यान से देख लो कि मेरे पास, मेरे पास एक इनफाइनाइटली लॉन्ग, इनफाइनाइटली लॉन्ग एक स्ट्रेट वायर है जिसके ऊपर मैंने ऐसे चार्ज को डिपॉजिट किया हुआ है। चार्ज को मैंने क्या हुआ है, डिपॉजिट, पॉजिटिव चार्ज को मैंने डिपॉजिट किया है। इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर है, इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर मतलब ये ऊपर की साइड जाएगा तो ये प्लस इनफाइनाइट होगा, ये नीचे की साइड जाएगा तो ये क्या होगा, माइनस इनफाइनाइट होगा। लॉन्ग वायर है, इनफाइनाइटली लॉन्ग, बराबर है। अब इस infinitely long straight charged wire जो है, जिसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी लैम्बडा है, उसकी वजह से उसकी वजह से आर डिस्टेंस पे कोई एक परपेंडिकुलर आर डिस्टेंस ले लो, यहाँ पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करना है। समझो आप, infinitely long straight charged wire है, infinitely long straight charged wire जिसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या है, लैम्बडा है, उसकी वजह से आर डिस्टेंस पे मुझे क्या फाइंड आउट करना है, electric field by using Gauss law. समझो आप, अब मुझे गॉस लॉ यूज़ करना है तो थोड़ा सा गॉसियन सरफेस पे भी ध्यान देना पड़ेगा। अब मेरे को गॉसियन सरफेस को सिलेक्ट करना पड़ेगा। समझो गॉस लॉ क्या कहता है, गॉस लॉ क्या कहता है कि कोई एक क्लोज सरफेस है, क्लोज सरफेस। गॉस लॉ ने मुझे ये बोला हुआ है कि कोई एक क्लोज्ड सरफेस ले लो, क्लोज्ड सरफेस ले लो, क्लोज्ड सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड और उसके एरिया वेक्टर का स्केलर प्रोडक्ट का, स्केलर मतलब कौन सी प्रोडक्ट आती है, डॉट प्रोडक्ट का close integration is nothing but Q inside of the electric field divided by epsilon zero, और is nothing but electric flux phi, is nothing but electric flux phi. तो क्लोज्ड इंटीग्रेशन ओवर सरफेस, इसको क्या बोलते हैं, क्लोज्ड इंटीग्रेशन ओवर सरफेस या तो इंटीग्रेशन ओवर क्लोज सरफेस, बराबर है। तो integration over close surface E dot D A is equal to Q inside epsilon naught is equal to phi. समझो आप यहाँ पे, तो मुझे यहाँ पे क्लोज सरफेस कंसिडर करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे सी इस प्लस का, प्लस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे भी होगा, मतलब ऐसे भी होगा और ऐसे भी होगा, ऐसे भी होगा और ऐसे भी होगा, होगा कि नहीं होगा, हर जगह पे इलेक्ट्रिक से होगा, बराबर है। लेकिन मुझे तो आर डिस्टेंस पे ही इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए, तो आर डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए मुझे, तो ये आर रेडियस कंसीडर करके, आर रेडियस यहाँ पे भी आर रेडियस और यहाँ पे भी आर रेडियस कंसीडर करके एक मुझे क्या प्लॉट करना पड़ेगा, गाउसियन सिलेंडर प्लॉट करना पड़ेगा। क्या प्लॉट किया मैंने, गाउसियन सिलेंडर प्लॉट किया। मैंने आर रेडियस कंसीडर करके गाउसियन सिलेंडर प्लॉट किया। ये गाउसियन सिलेंडर मैंने क्यों प्लॉट किया, क्यों सिलेंडर ही प्लॉट किया, इसको बोलते हैं गाउसियन सिलेंडर।
क्यों गाउसियन सिलेंडर मैंने प्लॉट किया? क्योंकि यहाँ पे सिलेंडर की सरफेस पे हर एक जगह पे ELECTRIC FIELD क्या है? सेम है। यहाँ पे सिलेंडर की सरफेस पे हर एक जगह पे ELECTRIC FIELD क्या है? सेम, ELECTRIC FIELD ई। यहाँ पे भी ELECTRIC FIELD ई, यहाँ पे भी ELECTRIC FIELD ई, हर जगह पे ELECTRIC FIELD क्या है? सेम है। समझो आप यहाँ पे। अब देखो, अब मैं क्या करूँगा, इस सिलेंडर के तीन सरफेस निकालूंगा। ये फर्स्ट वन, मतलब ये सरफेस, ये ऊपर वाली सरफेस फर्स्ट वन, ये, ये कर्व्ड सरफेस और ये नीचे वाली सरफेस से, तो ये कर्व्ड सरफेस है उसको मैं टू नाम देता हूँ और ये नीचे वाली ये सरफेस को इसको मैं थ्री नाम देता हूँ, बराबर है। तो, तो सिंपल सी अब बात समझो कि इस सरफेस पे, इस सरफेस के लिए ELECTRIC FIELD ये डायरेक्शन में है और इस सरफेस का अगर मैं, अगर मैं स्मॉल एरिया वेक्टर लेता हूँ तो एरिया वेक्टर डी के परपेंडिकुलर मिलेगा, तो उसको मैं डी ए वन बोलता हूँ। हम्म, ये सेकंड सरफेस है उसका ELECTRIC FIELD ये डायरेक्शन में, लेकिन ये सेकंड सरफेस जो है उसका जो एरिया वेक्टर होगा, उसका जो एरिया वेक्टर होगा उसको मैं डी ए टू बोलो, उसके परपेंडिकुलर इस डायरेक्शन में आएगा। और ये जो थर्ड सरफेस है उसका एरिया वेक्टर कहाँ पे आएगा? नीचे डी ए थ्री, बराबर है। यहाँ पे जो मुझे फ्लक्स मिलेगा, यहाँ पे जो मुझे फ्लक्स मिलेगा phi is equal to, phi is equal to integration E dot D A, integration E dot D A is equal to मैं क्या लिख सकता हूँ, तो phi is equal to integration E dot D A one plus integration E dot D A two plus integration E dot D A three. समझो आप। तो यहाँ पे मैंने, यहाँ पे मैंने phi is equal to integration, integration यहाँ पे क्या आएगा E D A one cos theta one plus E D A two cos theta two plus E D A three cos theta three. आपको यहाँ पे पता चल जाना चाहिए कि यहाँ पे ELECTRIC FIELD ऐसे है और डी ए वन ऐसे है, मतलब एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो थीटा वन क्या आएगा नाइन्टी। यहाँ पे theta two electric field and electric field, electric field and area vector दोनों एक दूसरे के पैरेलल है, तो थीटा टू क्या आएगा जीरो। यहाँ पे electric field right hand side है और डी ए थ्री कहाँ पे नीचे है, तो थीटा थ्री क्या आएगा नाइन्टी आएगा। तो इस इक्वेशन के अंदर, इस इक्वेशन के अंदर flux phi is equal to integration E D A one cos theta one ninety है प्लस यहाँ पे क्या आएगा E D A two cos theta two zero है प्लस यहाँ पे क्या आएगा E D A three cos theta three क्या है नाइन्टी है। बट आपको पता है कि कॉस नाइन्टी ज़ीरो होता है, कॉस नाइन्टी ज़ीरो होता है एंड कॉस ज़ीरो क्या होता है वन होता है। ये दो चीज़ आपको पता है। तो मैं यही इक्वेशन में रखता हूँ, फाई इज इक्वल टू, यहाँ पे देखो ये कॉस ज़ीरो हो जाएगा, ये भी कॉस नाइन्टी वाला ज़ीरो हो जाएगा, तो बाकी क्या बचेगा phi is equal to E D A cos zero one हो गया, बराबर है। तो phi is equal to E constant है बाहर निकल गया, D A two, D A two मतलब closed over cylindrical, close integration over cylindrical surface, बराबर है। तो मुझे यहाँ पे phi is equal E D A two, cylinder का सरफेस एरिया क्या होगा, बोलो सिलेंडर का सरफेस एरिया क्या होगा टू पाई आर एल। तो मुझे यहाँ पे फाई मिल गया, इसको बताओ इक्वेशन नंबर वन। तो फाई इज इक्वल टू क्या मिला E into two pi R L, phi is equal to E into two pi R L. Now now Gauss law क्या बोलता है, गॉस लॉ क्या बोलता है E into two pi R L मतलब कि flux is equal to Q divided by epsilon naught, बराबर है। तो यहाँ पे, यहाँ पे Q divided by epsilon naught, but you know that linear charge density lambda is equal to Q by L, linear charge density lambda is equal to Q by L, so E into so Q is equal to lambda L होगा, तो E into two pi R L is equal to lambda L by F naught, lambda L by epsilon naught, बराबर है। तो एल एल क्या हो गए कट, तो E is equal to lambda upon two pi epsilon naught R. तो ये हो गया इक्वेशन, ये हो गया इक्वेशन कि लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से आर डिस्टेंस पे ELECTRIC FIELD कैसे फाइंड आउट करना। इसमें एक और चेंज इसमें कर सकता हूँ, इसमें एक और चेंज इस देखो आप ध्यान से देखो, इक्वल टू ऊपर मैंने टू से मल्टीप्लाई किया, नीचे टू से डिवाइड किया, ऊपर टू से मल्टीप्लाई किया, नीचे टू से डिवाइड किया, तो E is equal to two lambda upon four pi epsilon zero R But one upon four pi epsilon zero K, तो E is equal to two K lambda by, this is most time equation. ये किसका इक्वेशन है? ये किसका इक्वेशन है कि लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से एक इनफाइनाइटली लॉन्ग चार्ज वायर जो है उसकी वजह से आर डिस्टेंस पे ELECTRIC FIELD, बराबर है। तो आपके पास इक्वेशन क्या मिला, ई टू एक equation pi epsilon zero R और दूसरा इक्वेशन टू के लैम्डा बाई आर.